हेलो नमस्ते, welcome to ETC online. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 12th RBSE की बुक का chapter trouble in Bohemia. Trouble मतलब होता है परेशानी, Bohemia में परेशानी, और इसके राइटर है आर्थर कॉनन डॉयल। देखिए, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग साथ ही साथ ह्यूमरस स्टोरी भी है और इस स्टोरी में भी हमें एक मैसेज दिया हुआ है कि कभी हमें अपने दुश्मन को यानी अपने ऑपोजिशन को कभी भी हमें कम नहीं समझना चाहिए। सो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं चैप्टर। सो चैप्टर की स्टार्टिंग में हमें पता चलता है कि डॉक्टर वॉटसन, जो कि Sherlok Holmes के फ्रेंड थे और उन्हीं के साथ काम किया करते थे, डॉक्टर वॉटसन हमें बताते हैं कि Sherlok Holmes जब भी कभी आयरन एडलर का नाम लिया करते थे तो हमेशा बहुत ज़्यादा इज्जत के साथ उसका नाम लिया करते थे। अब ये आयरन एडलर का नाम इज्जत के साथ क्यों लेते थे? क्योंकि ये वो लेडी थी जिसका वो सबसे ज़्यादा सम्मान किया करते थे, रिस्पेक्ट किया करते थे। इसलिए नहीं कि किसी तरह का उनका कोई चक्कर चल रहा था, बल्कि इसलिए क्योंकि ये वो लेडी थी जिसने वास्तव में ये प्रूव किया था कि वो भी Sherlok Holmes से किसी मामले में कम नहीं है, दिमाग के मामले में कम से कम। सो, अब फिर डॉक्टर वॉटसन स्टोरी स्टार्ट करते हैं। तो होता ऐसा है कि एक बार डॉक्टर वॉटसन बताते हैं, मैं Sherlok Holmes के साथ उस उन्हीं के अपार्टमेंट में बैठा हुआ था, तभी एक बहुत लंबा चौड़ा सा आदमी आता है, दिखने में बहुत सुंदर था, और वो आदमी आके इस तरह इस तरीके से बातें करता है जैसे वो किसी और को रिप्रेजेंट कर रहा हो, किसी और के बारे में बात कर रहा हो कि मेरा एक फ्रेंड है उसके साथ ये प्रॉब्लम है। लेकिन इतने में जो Sherlok Holmes होते हैं वो उस पर्सन को महाराज कह के संबोधित करते हैं, महाराज कह के एड्रेस करते हैं, और फिर वो पर्सन भी एडमिट कर लेता है, हाँ वो खुद महाराज है, वो खुद राजा है Bohemia का। वो बताता है कि वो वहाँ यहाँ पे Sherlok Holmes से एक हेल्प लेने के लिए आया है। हुआ ये था कि पाँच साल पहले जब वो एक राजकुमार था, मतलब जब वो राजा नहीं बना था, जब वो राजकुमार था, तो वो घूमने के लिए गया था वॉर्सो। वॉर्सो एक जगह है, वहाँ पे घूमने के लिए गया था। घूमते समय उसकी जान पहचान हुई एक बहुत ही सुंदर एक्ट्रेस से, और उस एक्ट्रेस का नाम था मिस आयरन एडलर। फिर वो बोलते हैं हम दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे, काफ़ी साल तक हम दोनों ने डेट किया, लेकिन फिर बाद में जब मैं राजा बन गया तो मेरे जो मिनिस्टर्स और मेरे फैमिली मेम्बर्स हैं वो मुझे प्रेशराइज करने लगे शादी करने के लिए। अब आयरन एडलर से तो मैं शादी कर नहीं सकता था क्योंकि वो ऑब्वियसली किसी शाही खानदान से थी नहीं और मेरी शादी किसी राजकुमारी से ही होनी है। अब जब मेरी शादी की बात चल रही है तो आयरन एडलर मुझे परेशान कर रही है ये बोलकर कि अगर मैंने किसी और लड़की से शादी की तो वो उसे लेटर लिख के सब बता देगी। तो Sherlok Holmes बोलते हैं तो उसे क्या चाहिए, आयरन एडलर को तुमसे क्या चाहिए, क्या वो पैसे की डिमांड कर रही है? राजा इस पर बोलता है नहीं नहीं Sherlok Holmes, ऐसी कोई बात नहीं है, वो इस तरह की लड़की बिल्कुल भी नहीं है, पैसे के चक्कर बिल्कुल भी नहीं है, वो सिर्फ मुझसे प्यार करती है और वो ये चाहती है कि मैं उसके अलावा किसी और से शादी ना करूं। तो Sherlok Holmes बोलते हैं तो प्रॉब्लम क्या है, मुझे लगता है कि शायद तुम्हारे कुछ डॉक्यूमेंट्स उसके पास है।
राजा बताता है हाँ उसके पास मेरे लिखे हुए लेटर्स है, मेरे खुद के प्राइवेट पेपर्स पे, मेरी हैंड राइटिंग में और मेरी फ़ोटो भी है। Sherlok Holmes बोलता है तो इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है, वो इससे तुम्हें ब्लैकमेल कैसे कर सकते हैं? भाई प्राइवेट पेपर्स आपके, हम लोग ये बोल सकते हैं कि वो चोरी हो गए थे। हैंड राइटिंग आपकी बात है तो हैंड राइटिंग कोई भी कॉपी कर सकता है। जहाँ तक फोटोग्राफ की बात है तो भाई आप महाराजा हो, सेलिब्रिटी हो आप, तो फोटोग्राफ आपकी कोई भी मार्केट से परचेज कर सकता है, बाय कर सकता है। महाराजा बोलता है हाँ ये बात तो सही है, लेकिन उसके पास ऐसी फोटोग्राफ है जिसमें मैं और वो हम दोनों साथ में हैं। Sherlok Holmes बोलता है अच्छा तब तो वास्तव में सच में प्रॉब्लम है। तो Sherlok Holmes उससे सारी डिटेल्स ले लेता है महाराजा से और फिर उसके बाद में इन्वेस्टिगेशन अपनी चालू कर देता है। Sherlok Holmes राजा से ये भी पूछता है कि आपने कभी आयरन एडलर को इन्वेस्टिगेट करवाया, कभी उसकी जांच पड़ताल आपने करवाई है, खोजबीन या छानबीन करवाई है? तो राजा बोलता है हाँ मैंने बहुत बार करवाई है, कई बार मैंने उसे पुलिस के द्वारा रास्ते में जाते हुए को रुकवाया, उसके बैग्स वगैरह मैंने चेक करवाए, लेकिन वो फ़ोटो कहीं नहीं मिली। मैंने उसके घर की भी तलाशी ली है पुलिस के द्वारा, लेकिन उसमें भी फ़ोटो कहीं नहीं मिली। तो Sherlok Holmes आप इस बात को अच्छे से समझ लो कि आयरन एडलर सिर्फ सुंदर ही नहीं है बल्कि दिमाग भी उस लड़की का बहुत तेज़ है। सो Sherlok Holmes क्या करता है, अपनी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर देता है। नेक्स्ट डे डॉक्टर वॉटसन बताते हैं, नेक्स्ट डे Sherlok Holmes मुझसे मिलते हैं मेरे अपार्टमेंट के पास में ही और मुझसे बात कर रहे होते हैं। उन्होंने एक ड्राइवर का भेष बना रखा था और मैं तो उन्हें देख के पहचान ही नहीं पाया। और वो बोलते हैं कि आज पूरे दिन भर वो आयरन एडलर के आसपास ही घूम रहे थे, दूसरे कैब ड्राइवर से भी उन्होंने बात की और आयरन एडलर के बारे में जितनी नेसेसरी डिटेल्स थी वो सारी उन्होंने गैदर कर ली। और फिर वो बताते हैं कि डॉक्टर वॉटसन कल तुम्हें मेरी हेल्प करनी है, क्योंकि शायद मैं ये देख चुका हूँ कि वो फोटोग्राफ उसने कहाँ पे छुपा के रखी है, तो कल तुम्हें मेरी हेल्प करनी है। अब जब मैं, मतलब डॉक्टर वॉटसन बोलते हैं, जब मैं और Sherlok Holmes बात कर रहे थे उसी समय वहाँ से एक आदमी गुजरता है और जिसने लंबा सा ओवरकोट पहन रखा था और वो बोलता है गुड नाइट Sherlok Holmes. इस पर Sherlok Holmes बहुत ज़्यादा सरप्राइज हो जाता है और वो बोलता है यार इस वेशभूषा में भी मुझे कौन पहचान सकता है, कौन दुष्ट है ये, कौन बदमाश है जिसने मुझे इन कपड़ों में भी पहचान लिया। अब क्या होता है, जैसा Sherlok Holmes और डॉक्टर वॉटसन ने प्लान किया हुआ होता है, Sherlok Holmes वहीं पे आयरन एडलर के घर के आसपास एक प्रीस्ट का भेष बना के घूमने लग जाते हैं। थोड़ी देर बाद आयरन एडलर आती है, जैसे वो कैब से उतरती है तो Sherlok Holmes जिन्होंने एक प्रीस्ट का भेष बना रखा था वो बेहोश होने का नाटक करने लग जाते हैं। आसपास में भीड़ इकट्ठा हो जाती है और उन्हें शिफ्ट किया जाता है आयरन एडलर के घर पे, क्योंकि सबसे पास में आयरन एडलर का ही घर था। जब Sherlok Holmes अंदर पहुंच जाते हैं उसके बाद डॉक्टर वॉटसन आते हैं और एक जलते हुए कागज का टुकड़ा खिड़की से अंदर फेंक देते हैं। फिर शाम को Sherlok Holmes जब घर पे आते हैं तो बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और बोलते हैं डॉक्टर वॉटसन वैसे एक बहुत पुराना प्लान था लेकिन फिर भी एक काम आ गया। जैसे ही घर में तुमने जलते हुए कागज़ के टुकड़े फेंके, कोई नौकर चिल्लाने लग गया, आग लग गई, आग लग गई और सब लोग इधर उधर भागने लग गए अपना सबसे कीमती सामान इकट्ठा करने के लिए। सेम वही आयरन एडलर ने किया, क्योंकि उनके लिए सबसे ज़्यादा प्रेशियस क्या था, सबसे ज़्यादा कीमती क्या थी, वो फोटोग्राफ।
तो वो फोटोग्राफ निकालने के लिए भागी और उसने मुझे बता दिया कि वो फोटोग्राफ एक बड़ी सी पेंटिंग के पीछे छुपी हुई है। लेकिन थोड़ी देर बाद में उन्होंने रियलाइज़ किया कि जो आग है ये इतनी ज़्यादा खतरनाक नहीं है, इतनी ज़्यादा तेज़ आग नहीं है, इसलिए उन्होंने फोटोग्राफ को वापस वहीं पर रख दिया। लेकिन मुझे ये पता चल गया कि वो फोटोग्राफ कहाँ रखी हुई है। एक और बात मुझे पता चली है और वो ये पता चली है कि उनकी शादी हो चुकी है किसी एक लॉयर से। अब ये मुझे नहीं पता कि लॉयर से शादी होना हमारे लिए अच्छी बात है या बुरी बात है, लेकिन कल हम जाएंगे पुलिस को लेकर और उस फोटोग्राफ को हम लोग वापस इकट्ठा करके लेकर आ जाएंगे। अब नेक्स्ट डे Sherlok Holmes पहुंचते हैं पुलिस को लेकर, लेकिन ये देखकर बहुत ज़्यादा सरप्राइज होते हैं यार कि आयरन एडलर के घर के बाहर तो लॉक लगा हुआ है। सबसे मेन बात, कोई भी घर पे दिखाई नहीं दे रहा, ना तो सर्वेंट्स दिखाई दे रहे, ना आयरन एडलर दिखाई दे रही, इनफैक्ट घर पे तो लॉक लगा हुआ है। अब वो लॉक तोड़ते हैं, Sherlok Holmes लॉक तोड़ते हैं और जाते हैं सीधा घर के अंदर पुलिस को लेकर, और उसी पेंटिंग की तरफ भागते हैं जिस पेंटिंग के पीछे उन्होंने फोटोग्राफ छुपा रखी थी। फोटोग्राफ उन्हें वहीं पे मिल जाती है, लेकिन फोटोग्राफ के साथ में एक लेटर भी मिलता है। उस लेटर में लिखा हुआ था, डियर Sherlok Holmes, मुझे बताया गया था, किसने मुझे बता दिया था कि अब जो किंग है वो आप ही के पास जाएगा हेल्प मांगने के लिए, और इसीलिए मैं आपका, आपको एक्सपेक्ट भी कर रही थी, मुझे पूरी पूरी उम्मीद थी आप कभी भी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए किसी न किसी तरीके से आप आ ही सकते हो। ये मत भूलो, मैं खुद भी एक आर्टिस्ट हूँ, मैं खुद भी एक कलाकार हूँ। उस दिन भी जब आप कैब ड्राइवर का भेष बन-, बदल कर आए थे तब मैंने आपको पहचान लिया था, और वो गली से निकलते समय जिसने गुड नाइट आपको कहा था वो और कोई नहीं, वो मैं ही थी। दूसरी बार जब आप प्रीस्ट का भेष बनाकर आए थे तब भी मैंने आपको पहचान लिया था, लेकिन उस समय मैंने जानबूझकर खुद आपको फोटोग्राफ इसलिए दिखाई क्योंकि फोटोग्राफ मेरे लिए अब ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मेरी शादी हो चुकी है एक लॉयर से और एक ऐसे इंसान से जिससे मैं बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ और जो मुझसे भी बहुत ज़्यादा प्यार करता है और जो राजा से भी बहुत अच्छा है, इसलिए अब ये फोटोग्राफ मेरे किसी भी काम की नहीं है। इस फोटोग्राफ को ले जाओ और ऐश करो। और इसी के साथ ये स्टोरी यहीं पे एंड हो जाती है। तो मतलब स्टोरी के लास्ट में हम लोगों को ये सीखने को मिलता है कि हमेशा अपना जो ओपोनेंट है उसे कभी भी हमें कमज़ोर नहीं समझना चाहिए। हो सकता है शेर को सवा शेर मिल ही जाए, और ऐसा ही स्टोरी में हुआ है। तो इसी के साथ ये स्टोरी यहाँ पे एंड हो जाती है, और आई होप स्टोरी के एंडिंग में आप लोगों को मैसेज भी क्लियर होगा, होगा, साथ ही साथ स्टोरी भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अगर स्टोरी समझ में आ गई तो इसी तरह की और मज़ेदार और इंटरेस्टिंग स्टोरीज के लिए, वीडियोस के लिए बने रहिए ETC online के साथ। नेक्स्ट वीडियोस तक के लिए have a good day, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।